हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरा YouTube channel at the rate RAfreeclasses में। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते होंगे, SSC, banking, railway, other competition का, तो सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए बिना देरी के क्लास को शुरू करते हैं। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन, तो कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह व्हाट के प्रतिस्थापित करेगा। तो देख रहे होंगे तीन आठ अठारह अड़तीस वाट क्या होगा यहाँ पे एक सौ अंठावन तीन सौ अठारह। तो जल्दी से बनाइएगा, इसका क्या आएगा, तो किस तरह से इसको हम बना सकते हैं देखिएगा। तो आप लोग भी तैयारी कीजिएगा, थोड़ा बनाने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपसे बनता है बहुत अच्छी बात है, नहीं बनता तो मैं हूँ बताने के लिए। तो देखेंगे तीन गुने दो प्लस टू कितना आएगा आठ, ठीक है। उसी तरह से आठ इंटू टू प्लस टू क्या होगा अठारह। फिर आगे देखेंगे अठारह इंटू टू प्लस टू कितना आएगा अड़तीस। फिर उसी तरह से अड़तीस इंटू टू प्लस टू कितना हो जाएगा अठहत्तर। यहाँ पर क्या हो जाएगा सेवेंटी एट, राइट आंसर बी। चलिए चेक करने के लिए आगे भी करते हैं। Seventy eight into two plus two कितना आना चाहिए एक सौ अंठावन, आ रहा है एक सौ अंठावन। फिर आगे चेक करने के लिए एक सौ अंठावन इंटू टू प्लस टू कितना आएगा तीन सौ अठारह। तो सभी चेक हो गए, राइट आया, ठीक है। तो इसलिए अगर आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। डेली सेट मॉर्निंग में नौ बजे आता है। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा मेरा RAfreeclasses, उसमें भी आपको पीडीएफ क्वेश्चन ये सारे मिल जाएंगे। तो मेरे चैनल पे बने रहिए। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर टू, चलिए देखिएगा जल्दी से बनाइएगा आप लोग। कह रहा है आठ व्यक्ति है, ठीक है, जल्दी से आप बनाइएगा। एक सीधे पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं। तो जल्दी से बनाइएगा इसको बिना देरी किए हुए। कितने लोग हैं आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात एक आठ। दिशा तो आपको पता ही है, दिशा से उतना कोई फर्क नहीं पड़ता है, पूर्व होता है। लेकिन एक जानकारी के लिए आपको मैं बता दूं, ये दक्षिण होता है नीचे और ये पश्चिम होता है, ठीक है। चलिए अब कह रहा है एम पंक्ति के किसी एक सिरे पर बैठा है। एम जो है किसी भी सिरे पर बैठा है एम, ठीक है, मान लेते एम यहीं बैठा है। चलिए उसके बाद एम ई के बीच में केवल दो व्यक्ति बैठे हैं। एम और ई के बीच में मतलब एक दो, इसके बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, ठीक है। डी ई के दाईं ओर तीसरे स्थान पे बैठा है। डी जो है ई के दाईं ओर, मतलब इधर से दाईं ओर तीसरे स्थान पर, मतलब एक दो छोड़कर ये तीसरा स्थान पे डी बैठा है। चलिए आगे कह रहा है डी और टी के बीच में केवल चार व्यक्ति बैठे हैं। डी और टी के बीच में मतलब कि एक दो तीन चार, मतलब टी यहाँ बैठा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जेड पी के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, मतलब जेड है जो डी के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है। चलिए पी के दाईं ओर मतलब पी यहाँ पे इसके बगल में बैठा है, ठीक है। आगे डब्लू पंक्ति के किसी भी सिरे पे नहीं बैठा है, मतलब कि डब्लू जो है पंक्ति के सिरे, तो यहाँ बच रहा है और यहाँ बच रहा है, तो सिरे पे नहीं बैठा है, मतलब डब्लू यहाँ बैठा है। चलिए तो बाई के दाईं ओर कितने व्यक्ति बैठे हैं, तो बचा कौन, बाई। तो बाई के दाईं, दाईं ओर तो कोई बैठा ही नहीं है इधर, ये इधर क्या है, दायां है और इधर बायां है, ठीक। तो दायां इधर तो कोई बैठा ही नहीं है, कोई नहीं, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी। समझ में आ रहा है? चलिए आगे बढ़े क्वेश्चन। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चलिए देखिएगा तीन नंबर, उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है। तो बताएंगे, जल्दी से बताइएगा, इसका संबंध इसके साथ जिस तरह से है, पहले के दूसरे के साथ, दूसरा तीसरे के साथ, तीसरा तीसरा चौथे के साथ और पांचवा छठे के साथ। बताइएगा व्हाट की जगह पे क्या आएगा। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। नौ को कह रहा है ग्यारह, तो हम ऐसे लिख सकते हैं नौ प्लस तेरह बटा दो बराबर कितना आ जाएगा, बाईस और बटा दो बराबर ग्यारह, ठीक है। तो उसी तरह से उनतीस प्लस तेरह बटा दो कितना आ जाएगा, बयालीस, बयालीस बटा दो मतलब इक्कीस आ रहा है, ठीक। तो उसी तरह से हम लिख देंगे सैंतीस प्लस तेरह बटा टू कितना हो जाएगा? पचास बटा टू बराबर पच्चीस। यहाँ पर क्या आ जाएगा? Twenty five. Right answer D. ये आपको एग्जाम में टाइमिंग मायने रखता है, तो आप किस तरह से बना सकते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। तो आप बनाते बनाते इसका एक्सपीरियंस हो जाएगा और कैलकुलेशन करने में भी आपको इजी बैठे, तो इसलिए आप हमेशा प्रैक्टिस करते रहिए। चलिए नेक्स्ट चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरे शब्द पहले शब्द से संबंधित है। शब्द को अर्थपूर्ण शब्दों के रूप में मानना है और उन्हें शब्दों में अक्षरों, व्यंजन, स्वरों की संख्या के आधार पर एक दूसरे से संबंधित नहीं करना है। देखेंगे लेखक को कलम से कह रहा है तो बढ़ी को क्या कहेगा, जल्दी से बताइए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। तो जिस प्रकार लेखक का संबंध कलम से लिखने का कार्य करता है उसी तरह से बढ़ी, बढ़ी क्या करता है बताइएगा। बढ़ी जो है आरी से लकड़ी को काटने का कार्य करता है, आरी से लकड़ी को काटने का कार्य करता है। जिस तरह से पेन से लिखते हैं उसी तरह से बढ़ी आरी का यूज किया जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा मेरा? आरी। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट देखिएगा पांचवा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कौन सा अक्षर समूह दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह वाट के स्थान पर आकर श्रृंखला को पूर्ण करेगा। ए एफ आई एन को E J M R what कह रहा है, तो उसी तरह से एम आर यू जेड को क्यू भी बाई जेड लिख रहा है। तो इसको बताइएगा जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा इसका आंसर क्या आएंगे। तो बिना देर किए हो जल्दी से बनाइएगा। तो देखिएगा हम लोग लिख सकते हैं ए को कह रहा है ई, ए के बाद ई, तो ई लाने के लिए क्या कर सकते हैं प्लस फोर, तो क्या आएगा ई आएगा। फिर उसी तरह से अगर नेक्स्ट पर पैटर्न लागू करेंगे तो फोर करेंगे ई के बाद तो क्या आएगा आई। ठीक है, तो आई को फिर प्लस फोर करेंगे तो एम आना चाहिए, आ रहा है एम, तो देख रहे हैं एम के बाद क्यू प्लस फोर, तो उसी तरह से एम के बाद प्लस फोर करेंगे तो क्यू आएगा। फिर एफ, एफ को कह रहा है जे, तो जे कैसे आएगा एफ के जे जल्दी से बताइएगा, प्लस फोर करेंगे तो जे आएगा। ठीक, फिर हम जे में प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा एन, फिर एन में प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा आर, आर में प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा भी, ठीक है, देख रहे होंगे आ रहा है। चलिए उसी तरह से फिर देख रहे हैं आई, आई को हम प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा, एम, ठीक है, एम आ रहा है। फिर देख रहे हैं प्लस फोर करेंगे एम में तो क्या आएगा, क्यू, क्यू में हम प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा, यू, ठीक, यू में प्लस फोर करेंगे तो बाई, ठीक। फिर आगे देखेंगे एन, एन को प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा, सब प्लस फोर कर रहा है, ठीक है, सब में प्लस फोर कर रहा है तो आर को प्लस फोर करने पे भी आएगा, फिर प्लस फोर करेंगे भी में तो जेड आएगा, और जेड में प्लस फोर करेंगे तो क्या आएगा, डी, जेड में प्लस फोर करने पे डी। तो मेरा राइट आंसर कौन सा आ गया, I N Q V, I N Q V is right answer, I N Q V is right answer C. तो क्वेश्चन बन रहा होगा, समझ में आ रहा है। तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और डेली सेट मॉर्निंग में नौ बजे आता है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है एक निश्चित कूट भाषा में D A I N T Y को इतना लिखा जाता है, तो उसी तरह से इतना को इतना लिखा जाता है, तो उसी भाषा में इतना को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो जल्दी से बताइए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा कि इसका आंसर कैसे आएगा, आप कितना आएगा बताइए जल्दी से, बिना देरी किए जल्दी से बताइएगा। चलिए देख रहे होंगे, चलिए एक पैटर्न बैठा देते हैं आपको समझ में आ जाएगा। चलिए तो देखिएगा डी, डी को कह रहा है जी, ठीक, कितना कर रहा है प्लस थ्री। फिर कह रहा है ए, ए को कर रहा है सी, फिर प-, प-, कितना कर रहा है प्लस टू। फिर लिख रहा है आई, आई को लिख रहा है के, क्या कर रहा है प्लस टू। फिर एन, एन को लिख रहा है क्यू, मतलब प्लस थ्री, ठीक है। फिर लिख रहा है टी, टी को लिख रहा है डब्लू, क्या कर रहा है प्लस थ्री। बाई, बाई को लिख रहा है बी, मतलब प्लस थ्री, ठीक है।
इतना समझ में आ गया होगा। चलिए फिर आगे देख रहे हैं, इसको लिख रहा है पी को, पी को लिख रहा है एस, मतलब प्लस थ्री कर रहा है। फिर लिख रहा है आर, आर को लिख रहा है यू, मतलब प्लस थ्री, ठीक है। फिर देख रहे होंगे ओ, ओ को लिख रहा है क्या, क्यू, मतलब प्लस टू कर रहा है, ठीक। फिर एम, एम को लिख रहा है पी, पी मतलब प्लस थ्री कर रहा है, ठीक है। आई, आई को लिख रहा है के, मतलब प्लस टू। उसी तरह से एस, ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ, सॉरी थ्री हो जाएगा, ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको खुद को समझना है। तो देख रहे हो कि इस तरह से वो plus one plus two plus three, sorry plus three plus two ऐसे करके वो लिखा है। तो उसी तरह से हम अगले को लिखेंगे जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, C C E R T A I N, ठीक है। सी को प्लस थ्री करेंगे तो क्या आएगा, एफ। ई को प्लस टू करेंगे क्या आएगा, जी, ठीक है। आर को प्लस थ्री कर देंगे क्या आएगा, यू. टी को प्लस थ्री करेंगे क्या आएगा, डब्लू। ए को प्लस टू करेंगे क्या आएगा, सी। फिर आई को प्लस टू करना है तो क्या आएगा, के। एन को प्लस थ्री कर देंगे तो क्या आएगा, क्यू। तो मेरा राइट आंसर क्या आ गया, F J F G U W C K Q is right answer C. बन जाएंगे। चलिए नेक्स्ट, चलिए सतवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। नीचे दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह का चयन कीजिए जो निम्न श्रृंखला में से प्रश्न चिन्ह वाट के स्थान पर आ सकता है। तो जल्दी से बनाइएगा।
कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा इसका आंसर क्या आएगा। तो देख रहे हैं कि ओ एल, फिर लिख रहा है भी ई, फिर लिख रहा है सी एक्स, फिर लिख रहा है जे क्यू, तो यहाँ पे व्हाट इसका क्या होगा। तो चलिए देखेंगे ओ, ठीक है, ओ के बाद कह रहा है भी, भी के बाद कह रहा है सी, सी के बाद कह रहा है जे, तो जे के बाद कह रहा है क्या आएगा बताइएगा, जे के बाद क्या आएगा, यहाँ के बाद क्या आएगा। तो देखेंगे इसमें कर रहा था प्लस सेवन, फिर किया है प्लस सेवन तो सी आया है, फिर प्लस सेवन करेंगे तो जे आएगा, फिर प्लस सेवन करेंगे तो क्या आएगा क्यू, यहाँ पर आ गया क्यू। चलिए फिर देखते हैं एल, एल के बाद लिखा है भी, एल के बाद लिखा है, सॉरी एल के बाद ई, एल के बाद ई लिखा है मतलब सेवन माइनस सेवन है, फिर माइनस सेवन करेंगे, सॉरी माइनस सेवन करेंगे तो क्या आएगा एक्स, फिर देख रहे हैं एक्स से क्यू, फिर माइनस सेवन किया है क्यू आया है, तो उसी तरह से फिर माइनस हम सेवन करेंगे तो क्या आएगा जे। तो मेरा आंसर क्या आ गया क्यू और जे, क्यू और जे, क्यू और J is right answer B. Question समझ में आ रहा होगा तो जब वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। उस विकल्प आकृति का चयन करें जो नीचे दी गई आकृति का अंतर्निहित आकृति घुमाने की अनुमति नहीं है, मतलब इसमें वो चीज़ है, ठीक है। तो ये देख रहे हैं ये है क्या, नहीं, ये, ये है, राइट आंसर ए, ये नहीं है, ये नहीं है, कौन सा आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो पांचवें अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरे अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से और चौथे अक्षर समूह तीसरे अक्षर समूह से संबंधित है। तो जल्दी से बनाइए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा कि इसका संबंध इसके साथ है, उसी तरह से इसका संबंध इसके साथ है, इसका संबंध इसके साथ क्या होगा। जल्दी से बनाइएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा।
तो चलिए देखिएगा, लिख रहा है, पहला का लिख रहा है, देख रहे होंगे Z I N C K Y, तो जेड का कह रहा है एक्स माइनस टू कर रहा है मतलब, फिर आई को लिख रहा है जी मतलब माइनस टू कर रहा है, एन को लिख रहा है एल मतलब माइनस टू कर रहा है, सी को लिख रहा है ए मतलब माइनस टू कर रहा है, के को लिख रहा है आई माइनस टू, बाई को लिख रहा है डब्लू माइनस टू। तो उसी तरह से इसका भी सभी माइनस माइनस कर रहा है, ठीक है। तो इसका भी हम लोग कर देंगे, उसी पैटर्न पे लागू कर देंगे, जे ओ सी के ई बाई। तो जे को हम माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, एच आएगा। ओ को माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, एम आएगा। सी में माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, ए आएगा। के में माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, आई आएगा। उसी तरह से आई ई में माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, सी आएगा, और बाई में डब्लू। तो मेरा राइट आंसर क्या हो गया, H M A I C W, H H M A I C W, right answer B. ठीक है, चलिए नेक्स्ट। तो देखेंगे दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक निश्चित कूटभाषा में इतना को इतना के रूप में लिखा जाता है, तो उसी तरह से आउटलेट को इतना लिखा के रूप में लिखा जाता है, तो उसी भाषा में लेबर को कैसे लिखा जाएगा। तो ये आपके लिए क्वेश्चन है, होमवर्क के तौर पे आप कमेंट्स में कमेंट कीजिएगा इसका आंसर क्या आएगा। तो जल्दी से बनाइएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा कि इसका आंसर क्या आएगा। ये देख रहे होंगे कि सेट नंबर आज 56 था, इंपॉर्टेंट चैप्टर, सभी शॉर्ट क्वेश्चन थे Reasoning के, तो आपको समझ में आया होगा। बाय वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नए क्लास में नए जोश के साथ। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। चलिए धन्यवाद।